आज हुम आपके लिए बिसीकली एक्सरसाइज की बात करें तो 9.1 है और चप्टर है 9 समप्लिकेशन आप टेग्नोमेटरी बिलकुल ही सिंबल तरीके से मेरे भाई लोग आपको सिखाने वाले हैं समझाने वाले हैं बहतरी तरीके से आपने ये प्रिविश्ट वीडियो को द जो भी इस्टुडेंट नहीं देखें वो बिलकुल वारी की से कॉस्षन को देखें ये लमकु टेग्नोमेटरी मेरे बिसीकली आपका 10-8 मार्क्स के बीछ में पुछा जाता है वह वाले लेखा तो 12 मार्क्स के पुछाता है बट 8 मार्क्स आप समझनी जी से उड़ए ठीक उनली बस आपके क्या है सर मदद करना चाहता हूं कि आप बस दूर दूर तक जा सकों ठीक है न मेरे बाए इस चैनल के बाया लोगों को बैसिकल अच्छे से फ्री आफको सिखा सकों यह हमारी ठीकिंग है आज समी दुभाई वहनों को हमारी तरफ से हैपी निरॉत्तरी और आ अच्छे समझें सर आपके पास है जो कि बहुत ही इंपोर्टन यहां से दिखेगा आप से लिखा है सर एक सरकस आर्टिश क्लाइब टुंटी मिटर लोगों अब वह बिसिकली कहा है एक सरकस आर्टिश में खास्का हो तो आहां पर एसे रोप लगे होते है न भी जैसे वित अब लोगों जो तांते है समझें तो 20 मिटर लोग भी इस टाइटली जो है इस ट्रेट आइट फर्ट फर्ट वर्ट वर्ट अब लेता है कि सर यह एक वर्टिकल पोल होगा है यहां से समझें को बहुत जी सिंपल पॉंसेप्स हैं भाँगा सर बिल्कुल बिना परशान तो शिं जो निवर्टिकल रोटिकलल पोल है फर्ट वृटिकल पीट होगे सर प्वेसज़े एकल पौळ आप को यह एकल है सर इनग्रण से समझसेखें सर बिल्कुल पलली तरीके से यह आपका ठाउंट हो गया सर न यहां से रोप जो है विसलिए जो पोल कि इस अमनड यह cuánt प जहां से समझेगा सर, पूल आ गया सर जी, हर्जिंटल आपको बिसीकली जो है ग्राउंड होगी और यह आपका टाइपली स्टेज्च है रोप होगया, तो देखें सर एक राइट अंगल ट्रेंगल का क्यों होगे सर, फर्मेशन होगया, किसका फर्मेशन होगया, राइट अं बिसीकली रूप जो है 20-meter long रूप है, डाइट ने शुका की तरीके सिया राइट इंगल ट्रेंगल में इस लैंगल को क्या कहते है, हाइपोटेनस कहते है, यह आपका वर्टिकल पूल है, तो हाइप होगया, तो लेट कर लेती है, हाइप आपका पूल के रहों नहीं कहा है अगे बूल है सर, आगे देखे, कॉशिद अंगल बाइट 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 रूप इस 30-degree मतलब यहां से जब हूं देख रहें तो हमारे आई पर जो बिसीकली होरिजंटरी देखें, इस लाइक तो उस पर्टिकुलर के समें, अब आप इस तरीके से देखें, यह जो अंग हो बूल होती हो है, अब इसके बाइट बाइटे सर इस खती होगया, sutip आप लेसीप जो पणागा को सबसे लेत आपकेक न इस प्ली फग ग होगया,। जओ अब अब यहां बिसखेंESS करेंगे, तो को हम इस इसका हम इस दोग होगया, इसदेख सर पसके लिए भान करेंगे सबर सब्सक्राइब सब्सक्राइब तो आपर संफिstem थिटयर इंटर्ट activityू थिटयर रखा सब्सक्राइब इसकी वगिसे को अょ तो अब इस तरीके से सर साहीं 30 की वैरू आपको यहरू बस टिनोमेटरी चार्ट इस चपर में टिनोमेटरी चार्ट या दोने चाहिए और जो कॉंसेप सिखार हो सब्सक्राइब या दोना चाहिए आपके एट मांक्स से ओड़ है सर तो इसलिए जो है ना सर आपको अच्छे से सीखना होगा एक-एक क्वेशन मैं रोटे लिए आपको 5-6-7 क्वेशन दो दिन पर यह एक सरसाइज कुरी कॉंप्रेट करूंगा क्योंकि एक एक सरसाइज है 16 क्वेशन है तो 2 ज्यादा चाहिए ठीक लिए तो धहां से समझेगे तो साइन 30 AB upon AC 1 upon 2 होगे सर जी AB आपके है निरे जुगा 10 मीटर आगया आपके हाइट आफ पुल यह कहा सर हैंस करके लितेंगे हैंस हाइट आफ पूल जो आपके पास आगये सर तो हाइट आफ पूल तो क्या रहैं कि सराइट कर देंगे सर हर किसी बच्ची को मैट्स एक बारी की से बिल्कुल सिखाना है और मज़े दार करके बिल्कुल मज़ा आजा है जिनसे मनमबर जटाएं की तो मज़ा ही आए है नहीं बहीं तो इसलिए बस जहां से पढ़ें सर जी और जाद से ज़या अपने दोस्तों को भी लाइक सब्सक्राइब जरूर करा हैं सर जी जिससे को फ्री आफ कॉस्ट पढ़ सके शर्च ठीक है ना आपकी जो भी नादरिस्ते दारि जी तो इससे को फिल आफ कॉस्ट इसमें की पढ़ाई कर सके ही तो की दोनों हिंगिस में हम पढ़ाते हैं इसमें सर हिंगिस में पढ़ाते हैं not a totally English language तो चले सर जी बात करते हैं question number 3 के बारे में बहुत ही बहतरी question है ध्यान से देखिएगा आपके पास लिखा entry breaks due to stop अब एक पेड़ है भया पेड़ तो सीधे होता है तो आप सीधे है बना लो भी ध्यान से समझना question पढ़ा हो सकते हैं क्योंकि मेरे पास टूंडी है थेड़ी नहीं है दिश्टर बोड नहीं है तो आपके लोगों की आश्रवाद होंगे तो दिश्टर बोड भी हो जाएग अब आएसा तो है निकी ज़़च से तूट इए इसने बोड़ तोट गया है बिक होगिया इसका मतलक कहीं बीच से तूटा होगा अब यह जो तोटा हुआ है लेक्सकों जो मालने थे यहां से तोट गी इस प्वेंट से यह कौन्ट जो तूटा हो ग्राउंड पर आके आप ढहां से समझे देशो आपके पास यह डाग्राम मना सरी कि राइट अगल ट्राम जासना डाग्राम मन के सर तो यह पार्ट फूटा हूँ ग्राउंड तक आगे पेड तूट करके गिरा है, टच किया है ग्राउंड को वहां से और उस पेड की पाउदे मल पेड तक की बीच की डिस्टेंस कितनी होगी दूसरा पंडाउस से क्या कह रहा सब्गी आगे कह रहा है कि basically where the top touches the ground is 8 meter मतलब यह कहा गया कि सद्धान से सुझेंगा मेरे भाइलों फिरसी का और अच्छी बात बोलने इसने कहा है कि basically जो डिस्टेंस से ground is 8 meter मतलब यहां से यहां से यहां तक कर डिस्टेंस कितना आगे सब 8 meter आगे लोग है आपसे यह भी दे रखा मतलब कि basically जो टूटा हुआ part plant का ground को touch करता है वो basically 8 meter की दूरी पर जाके touch करता है तो अब आपसे यह कहा गया कि सब्सक्राइब कि find the height of the tree अब एक बात बताव सब्सक्राइब क्या होगा धान से समझे basically यह टूटा हुआ part है तो यह आपका totally height है अब यही part में जो है भाई put करके यहाँ प्याके में लिए बुलबा समझे माँए कि नहीं तो हमको जो है यह वाले टूरा part निकालना बुलो समझे माँगे कि नहीं है बुलो के लिए है तो इसको नाम दे दे सर A, B, C और D मालेती है तो हमें दे निकलना है सर जी B, C प्लस क्या निकलना सर धानी जी प्रूटन हमें A, C निकलना है और यह A, C किसके बराबर हो को भी हम निकालना है ठीके बुलो सर समझे माँगे पिक्चर तो आप यहाँ पे ल दिखेंगे, let the height of the tree is H, let the height of tree इसके आमालेजिए सर, H मालेजिए, then आपका यहाँ पे picture से लेके, from figure से लेकर आपको फोड़ी सी बाते लिकला सर, ध्यान से समझेगा बिलकुल, from figure आपका height of tree जो है कि प्रूफल कितना होगे सर, H हो गया, यह पूरा height कि होगे सर, H हो गया, यह height H है, जहां से समझेगा सर, height आपको कितना होगे सर, H हो गया, अब यह basically टूटा हुआ पार्ट है, यहाँ पे front figure से लेके, AC आपकी किस के बराबर होगा सर, AC AB plus क्या होगा सर, BC होगा, AB plus क्या होगा सर, BC होगा, और सर जी यही AB पार्ट आके ground पे क्या होगा सर, टच किया है, तो उस particular case में मेरे भाई, यह AB जो है किस के बराबर होगा, BD के बराबर होगा, क्योंकि यही टूटा पार्ट नीचे आके touch कर रहा है, 8 मिटर की दूर, बोलो सर, समझे मां के किने, अब यहाँ पे सर, AB बराबर, BD, that means AC बराबर क्या होगा, BD plus क्या होगा सर, BC होगा, बोलो क्लियर है, तो यह हमें BD आपका मिल जाए किसी तरीकी से, और BC मिल जाए तो बातों बन जाए ही सर, तो ध्यान से ज़रा समझते हैं सर, बहुत ही सिंपल सा question है, देखें, आपके पास सर, बेश पता है, क्या पता है सर, इंटरांगल हम बात करते हैं, BCD में बात करते ह इंटरांगल, BCD में आप बात करें सर, यदा आप BCD की बात करते हैं, तो देखें सर, यह आपका क्या है, पर्पेंडिकुलर है, और यह क्या है सर, बेश है, तो पर्पेंडिकुलर और बेश में रेश इसका होगा है, 10 का होगा है, इसका होगा है, 10 तीटा तो आप लिखें इस तरीके से आपके पास कितना हो गया 30 degree हो गया BC सर आपको निकालना है और CD आपके पास कितना सर 8 meter 10 30 कितना होता है सर 1 upon root 3 होता है मेरे भाई भू है न तो BC आपके आगे सर एक cross multiply कर लिए सर जी तो इस तरीके से 8 upon क्या हो गया तो BC is equal to आपके पास आगे 8 upon root 3 meter आगे आप होगे सर इस स्लाइज कर दे अभी करने की जरोत नहीं बाद में कर लेते हैं ठीके न फिर BC is equal to क्या आगे सर 8 upon root 3 meter आगे अब मेरे सर जी अभी देखो यहां पे BC तो हमारे पास let's up हो जागे इसी question number 1 मालीजी ठीके न आप इस तरीके से जो है सर जी आपके पास BC आगे आप हमें क्या निकलना सर बीडी निकाल रहा है अब बीडी निकालना है तो क्या करेंगे लिगो perpendicular upon क्या होता सर जी आप चाहिए इस अपान दिस लगा लो चाहिए इस अपान क्योंकि आपको बैलिव आ चुकी है तो आपके निकाल चाहिए यह लगाना चाहिए perpendicular upon hypotenuse मतलब sin theta होता है ना यह तो आप लिखेंगे now sin theta पीछ कर रहें सर, sin theta क्या होगा सर, perpendicular upon hypotenuse होगा perpendicular BC आगे सर जी और आपका hypotenuse आपका BD है आप लिखेंगे sin theta डिगर यहां पर लिखेंगे सर बुलू कलियर है यह नि आप इस तरीके से ने भाई यहां से देखो sin theta मतलब क्या होता है वाना पांट 2 होता है BC जो है from equation first से आपको value निकल चुकी है तो आप यहां पर from equation first से 8 आपान के लिखेंगे root 3 आपान के लिखेंगे sir BD आप यह BD क्या है सर जी इधर आखे multiply हो जाए तो cross multiply तो इस तरीके से BD हो गया sir यह 8 आपका 2 दर गया तो 8 into कितना हो गया 2 गया upon कितना हो गया sir root 3 cross multiplication भाई तो BD बराबर क्या गया 16 upon root 3 meter आपको इस सर जी आपर इस slice क्यों नहीं किया मेरे भाईया लोग क्योंकि sir जी हमारा last answer क्या है total height है तो जब यहां put करेंगे न तर भी वो काम करेंगे उसके पहले नहीं करेंगे बोलो clear होगे कोई दिक्कत तो नहीं है sir अब इसके बार जो है now आगे लिखेंगे sir now करके जो है from मतलब जो होने सी कलिए now a c is equal to आपके पास क्या BD from equation first and second से आप लिखेंगे तो यहां पे now from equation first and second तो इस तरीके से जो है आपने first and second से आपने a c is equal to लिखा तो a c is equal to आपने wave input कर दिया sir a c की value देखें पिक्चर में कितना आप एक BD का है BD BD आपके पासा है sir 16 upon root 3 और plus आपका जो है sir a c कितना 8 upon root 3 है sir देख लिख लिखें जाद इससे आप और क्या sir meter लगा लिखा लिखें अब आप देखें sir यहां फिर बड़ा simple सा होगा है आपका denominator देखें sir क्या है सेम है तो सेम है तो आप लिखें रूट 3 लिखें लिखें और निमरेटर आज़ी देखें sir तो 16 ने 24 upon कितना होगे sir, root 3 होगी आपका meter बुलो clear है या नि अब इस तरीके से आपके पास ac to umbrassization करेंगे sir, root नीच ने रहना चाहिए sir root 3 upon root 3 कर देखें लिटर में तो इस तरीके से जो है आपका 24 root 3 upon 3, root 3 to root 3 का बजाएगा sir, 3 तो इस तरीके से 3 8 जा कितना होगे 24 आगा, बोलो clear है या तो ac बराबर के आगे sir, 8 root 3 मुरी है तो total height of the tree जो आपके possible करके आया sir, जो कितना है, 8 root 3 meter है तो आप बिल्कुल calculation में बारी की से देखें लिए sir, समझ लिजी कहीं, पर विए doubt हो तो comment section में जरूँ लिखें तो ac ब्राबर के आगे sir, 8 root 3 मुरी आगया, कई doubt तो नहीं है sir, जी मेरी पैर भाईयो, बोलो clear है, कोई दिक्कत तो नहीं, okay sir तो चली sir, जी next बात करते हैं, ध्यान से बस आप समस्ते जहिए, बिना परेशान हुए, okay चली sir, ध्यान दीजिएगा, बहुत ही बिल्कुल simple तरीकी से question आपको सिखाने वाले हैं, बिल्कुल परेशान हुए बिना आप सिखेंगी, ध्यान से बस आप देखेगा, और सीखते चली sir, ठीके ना, बहुत ही simple तरीकी question तो काफी अच्छा question लगा होगा मेरे भाई, क्योंकि बिल्कुल simple तरीकी से आपको बिल्कुल रस मलाई की तरह सिखाया गया है, तो चरी sir, question number 3 की तरह फर्दर मूब करते हैं, जो कि बिल्कुल अच्छा question है, बस ध्यान से आपको देखना है, और सीखना सब्जी, question number 3 आपक एक contractor है, प्लांग करता है, तो इस तरीकी से कहने का, उनको बड़ा मज़ा आता है, आप लोग भी खेले होंगे, ठीक हमने भी खेला होगा, और छोट खाया होगा, थोड़ा बहुत है, पर साल लिया होगा, तो इस वी छरी sir, आगे बात करते हैं, तो आप सी ये कहागे, एक इस वी छोटे बच्चे हैं, उनकी रिए बिसी के एक स्लाइड बना रहा है, इसके बाद आप से ये कहागे है, कि आगे बुला ही इस इंक्लाइड आट अ अंगल अ थर्टी डिवी तूद ग्राउंड है, अभी ये ग्राउंड से कितना 30 डिवी पर इसका क्याशा है, इसके इसके बाद यो तो होको है, ग्राउंड दया कहागे है, जहांसे इसके बाद ही इसिपॉल चाहिड होुद अ कहले होगी कि स्लाइड पूलस अब इसने कहा कि अनिक्राइन डाइंगल ऑफ 60 अब भी थोड़ से किता होगे 60 डेडी का इक्राइशन होगे इसमें जो होगे 60 डेडी का होगे यह आपका स्लाइड होगे सर यहां पर ठीक है अब ध्यानी जीगे सर तो अब इस तरीके से आप से यह बोला कि मेरे भाई जो है आगे बते हैं वर्ट शुट भी दा जो है लेंथ आप देशन गीच तो आपको बिसीक्री स्लाइड का लेंथ माल लेते हैं सर यह आपका A, B, C है और यह आपका D, E, F माल लेते हैं तो बड़ा ही सिंपल सा पॉस्चन है सर जी आपको यह स्लाइड की लेंथ पता करें लेंथ आपको A, C और क्या निकालना है सर जी D, F निकालना है बहुती बिल्कुल सिंपल तरीके से तुन्हें ने कहा जी जो 5 साल से बड़े के थे उनके लिए बिसी करें यह अल्डर बच्चों के लिए यह बना लिया डिए यह फिक ट्रांगल हमें टेक यह हाइड उसकी 3 मिटर लिया गया और इसका बिसी इक हमें लेंथ बताना 60 डिगरी पर आइंग आपको इनकोलेशन दिया गया है तो च आपको यहाँ पे दे रखा तो सर 1.5 मिटर दे रखा तक अंगल ओफ इनकोलेशन थीटा दे रखा तक 30 डिगरी सरजी खलेर अब यहाँ पे आप देखे सरजी आपको इस लाइड निकलना है तो AC तो लेट कर लेते length of slide length of slide इसको मान लेते element मान लेते first case है न तो element मान लेते आप इस तरीके से intrangular ABC में अदा बात करो तो intrangular ABC में अदा बात करो तो देखे सरजी यहाँ पे सरजी आपको क्या निकलना है ना ह। इस लाइड का होगे है तो perpendicular दिया गया है सब स क्यार्टिंत 500 शांट सब्सक्राइब को तो अब लगे वह पार्फृो पैसर 0000 . क्याल भी वह option आंट-मीक्ट्रों तो q पने 1-500 mm. बोलो, clear, तो 1.5 into 2 meter हो गया, तो element equal to आपके पास कितना हो गया, sir? 3 meter हो गया, बोलो, clear है हमाँ? आपको कितना दे रखा, sir? 3 meter आपको दे रखा है, angle कितना दे रखा, inclination दे रखा, sir? आपका 60 degree दे रखा, मिरे भाई, 60 degree दे रखा, clear है ना, आप इसके बाद length of slide माल लेते, L to माल लेते हैं, second case में क्या माल लेते, length of slide आपको जो दे रखा है, उसे आप L to take कर लीजिए, अब इ इस तरीके से मेरे भी यह लोग कहां पर solve कर दे रखा, थोड़ा इस तरीके से आपके पास क्या है, sir? sin theta आगया, तो perpendicular देखो, मेरा भाईया का है, DE, perpendicular का है, sir? DE, hypotenuse को देखे तो का है, sir? DF, slant line देखे, sir? DF, गो, clear हो गया, को दिकत तो नहीं है, मिरे बाद, आप इस तरीके से sin theta मतलब sin 60 degree हो गया, DE, DE की value 3 meter दे रखा है, DF आपको, sir, निकाल ला है, बलू कले, 60 मतलब के होदा, sir, root 3 भाई, इस तो होता है, 3 upon कितना होगे, DF होगे, meter cross multiplication करना पड़ेगा, भी यह, तो DF बराबर कितना होगे, sir, 3 into 2 कितना होगे, sir, 6 हो जाएगा, upon में कितना होगे, sir, root 3 होगे, तो अब इसको rationalization करना पड़ेगा, मैं भाई, तो 6 into root 3, अपान क्या करगे, sir, root 3 into root 3, यह बन कितना होगे, sir, 6 root 3 upon कितना होगे, sir, remote 3 आगे, तो 3 तूजा कितना होगे, 6 होगे, that means क्या होगे, sir, 2 root 3 meter आगे, बोलू, sir, clear, तो पहले के इसमें L1 जो आए, sir, 3 meter आगे, दूसरे case में L2 जो आए, sir, root 3 meter आगे, तो sir, यद आप इसको मन कहे न, तो अपने संतना के लिए, कि NCRT में क्या किया गया, sir, basically root 3 के value को आगे, solve करके नहीं दिखाएगा, यद आपको यहाँ पर दिया गया होता, कि root 3 की value 1.732 होती है, तो उस particular question है, आप यहाँ पर solve करके, उसको multiply करके, बता देती है, कि 17, 20, 30, 40, 45, 70 करके कुछ हाया, ठीके न, तो वो चीछ, यहाँ पर situation जो है, sir, आपको नहीं है, तो इसलिए, यद आपको दिया होता, तो हम यहाँ पर root 3 की value को 1.73 रखेंगे, और नहीं दिया है, तो हम नहीं रख करके, बस लिए में drop कर बोलो, आगे, sir, समझे, मैंने कोई देंख कर, तो length of slide आपके पास आगे, 3 meter इसमें 2.3 है, अब इसको, sir, solve करोगे, तो 3.5 cube पर फोड़ा सो जाएगा, पाति यह कोई ज्यादा नहीं आए, बोलो, sir, clear होगे, question number 3, करे, doubt तो नहीं है, sir, बोलिए, चली, sir, एक छोटा सा, प्य यही चीज आपको भ्यान में रतना है, बीना करेशान के, sir, बीना करेशान में, question को सीखते चलना है, sir, question number 4, है, भ्यान दिजेगा, बीन कुल, simple करीका, आपसे लिखाया, sir, the angle of elevation of the top of a tower, from a point to underground, angle of elevation का मतलब, ऐसे, घर में खड़े हो, corner देख रे हो, तो उस case में, जो आपके angle of elevation कालाता, क्या कलाता, sir, angle of elevation कालाता, ठीक, तो अब यहां पी, sir, angle of elevation of the top of tower, तो यह भी a tower बना लिया हो, क्या बना लिया, sir, tower, अब angle of elevation यह दिखा लिया, sir, कुछ इस तरीके का, अभ्यों ने कहाया कि मैं अध्यान से समझना, यहां कहाता, angle of elevation of the top of a tower, from a point underground, which is 30 meter away from the foot of tower, तो यहां से बने 30 meter की दूरी पर जो है, angle of elevation जो है, बिसी कली कितना है, 30 degree का है, तो उसके इसमें height of the tower बताओ, देखो, भयो, कितना simple, लटकर लेके height of the tower का मन इतने सरे, यह tower हो गया, यह आपका ground हो गया, यह क्या हो गया, ग्राउंड हो गया, ठीके ना, और यह आपका angle of elevation 30 गोलो से clear है, अब यह बात हो गये, sir, तो भया, देखो height है, ground है, अब height or ground है, तो उस particular किस में, का करोगे, बाई, बोलो, अरे, भाई, यह 10 लगा दीग, किया लगाएंगी, concerting of a trade, 10 लगाएंगे, let the height of tower, को मानेंगे H, क्या मानेंगे, sir, एच मानेंगे, और इसके बाद, मे अब देखें द्याहां से समझोगे, Height upon Base का होता है, 10 θ, होता है, तो आप लिखेंगे, Intangle, अभी जगें सर, Intangle, A, B, C, मानलों भाईया, इसको, A, B, C होती है, तो, A, B, C, यहरा बात करें, तो 10 θ जुच करेंगे, तो, परपेंडिकुलर आपान क्या लिखेंगे, भईया, Base, प आप देखे तो सर क्या है चाएंप थी जेए बी क्रेंट डेखे 14-rás-भाइट कर के करीं सब आए स स्मेद отправ से समझेए टैनasu क्यए यहां ऩयुक्त ही जे मगता समझे हे आप धना गया थे 2-3 होटा ए-sided तो रिस्लाइज करेंगे, क्या तरह है कि समझ रिस्लाइज करेंगे, तो ऊपर नीचे रूट 3 से, रूट 3 से का कर देंगे, अब मल्टिप्लाइ कर देंगे, तो आप लिख सकते रिस्लाइज़ दर डिनुमिनेटर, बोलो मेरभाई, कोई दिख कर, ठीक है न, अब नहीं अब मेरे भाई याद यहाँ पर रूट 3 की बारो भी आउता 1.730, तो आज आता 17.3, तो आज आता 10 से जब आटे पर देंगे, तो आप यह को ड्रॉप कर देंगे, बोलो सर आगे समझ में, तो height of tower देखो सर, कितने simple तरीके सा आप question की solving कर रहे हैं सर, क्या कहीं कटन लग र अगर हैं क्या, ना सर, बस काईदे से देखो, एक एक question को बारी की से देखो सर, बड़ा मजा है, ठीके तो आज की विडियो में बस यह को ड्रॉप करते हैं सर, नेक्स विडियो में फिर मिलते हैं सर जी, ठीके ना, बीना परेसान भी देखेंगे, अच्छे से सीखेंगे, बस के वल क्या है, नंबर को बट और ना सर, बिल्कुल समझेगे, ना, मैट्स वाला बया जोड़िये, ये नंबर को खंगो लिए, के लिए, पूरे के question को निचोड़ देंगे, बात समझ में आगे बिल्कुल अगदा हूँ, जैसे कपड़ निचोड़ते हो, ना, वैसे से को निचोड़ेंगे, बारी की से question को ठीगे, तो जैसे सर निच्ट वीडियो में मिलने, थैंक्यू सब मच पर वाचिंगे, नमस्क्राइब, नमस्क्राइब,